Hi class 10, welcome to the part 2 of tea from Assam. ये जो tea from Assam स्टोरी है ना, इसको हमने दो पार्ट्स में डिवाइड किया है ताकि आप अच्छे से समझ पाओ। इस स्टोरी का पहला पार्ट हमने अपलोड कर दिया है, ऊपर इंफॉर्मेशन बटन या नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाकर आप उस स्टोरी को पढ़ सकते हो। हमने फर्स्ट पार्ट में प्रांजल और राजवीर जो इस पूरे स्टोरी के दो मेन कैरेक्टर है उनके बारे में बात किया। प्रांजल के पापा मैनेजर हैं आसाम में, एक चाय के बागान में मैनेजर हैं। तो भाई प्रांजल राजवीर से कहता है तुम कभी मेरे घर आओ, तो वही प्रांजल और राजवीर प्रांजल के घर जा रहे थे आसाम, ताकि वो चाय के बगानों को देख पाए और चाय के बारे में, चाय की खेती असम में कैसी होती है, इन सारी चीजों के बारे में जान पाए। तो ये सब कुछ हमने ऑलरेडी फर्स्ट पार्ट में पढ़ रखा है। We have to start from here, ठीक है। इसके पहले जितनी भी चीजें हैं वो आप फर्स्ट पार्ट में जाकर देख सकते हो। फर्स्ट पार्ट की वीडियो आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी या ऊपर इंफॉर्मेशन बटन पर भी मैंने आपको दिया था, वहां से भी जाके देख सकते हो, ठीक है। Tea was first drunk in China. अब बताया गया है, राजवीर कह रहा है कि भाई साहब की सबसे पहली बार जो चाय पी गई थी ना वो चाइना में पी गई थी, और कब? लगभग 2700 बीसी की बात है, ठीक है, बहुत पुरानी 2700 बीसी की बात है। In fact word such as tea, chai and chini are from Chinese. Rajveer ये भी बताता है कि ये जो हम नाम लेते हैं टी, चाय, चीनी, ये सब चाइने के चाइनीज वर्ड्स हैं, मतलब चाइना से लिए गए ये वर्ड्स हैं। तो इससे हमें पता चलता है कि भाई चाय का आविष्कार सबसे पहले चाइना में हुआ होगा। Tea came to Europe only in the sixteenth century and was drunk more as medicine than as beverage. अब ये जो यूरोप है, यूरोप का मतलब आपको पता है अमेरिका, इंग्लैंड, रसिया, ये सब यूरोप देश में आते हैं, ठीक है। तो यूरोप में चाय कैसे पहुंचा? ये सिक्सटीन्थ सेंचुरी में, लगभग सिक्सटीन्थ सेंचुरी में चाय यूरोप में प्रचलित हुआ। यूरोप के लोग चाय को सिक्सटीन हंड्रेड सेवन सेंचुरी से जानने लगे थे, और वहां पर जो लोग चाय पीते थे ना वो दवा के तौर पर पीते थे। वहां पर जैसे हम पीते हैं चाय, कभी भी मन कर जाए तो चाय पी लेते हैं, वैसा नहीं, वहां पर लोग चाय दवा के तौर पर पीते थे, ठीक है। ये यूरोप की बात बता रहा हूं। The train clattered into Mariani junction, और भाई ये सब बात राजवीर और प्रांजल करते रहते हैं। तभी जो ट्रेन होती है वो मरियानी जंक्शन पहुंच जाती है। मरियानी जंक्शन आसाम में ही एक स्टेशन है। द ट्रेन क्लैटर्ड, क्लैटर का मतलब क्या होता है? जब दो हार्ड चीजें एक दूसरे से टकराती है तो उसको हम कहते हैं क्लैटर, ठीक है। तो भाई जो ट्रेन का जो पहिया होता है ना उसको रोकने के लिए लोहे के रॉड लगे होते हैं, तो लोहे का रॉड जैसे ही ट्रेन के पहियों से टकराता है ना तो वो आवाज करता है टक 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 रुकने के लिए, तो बस वही आवाज को हम क्लैटर कहते हैं, ठीक है। तो ये जो ट्रेन है ये क्लैटर करता है, मतलब रुकने वाली आवाज करता है। कहां पर रुकता है? मरियानी जंक्शन। मरियानी जंक्शन आसाम में ही है। The boys collected their luggage, Pranjal और राजवीर ने अपना सामान उठाया एंड पुश their वे, और धक्का मुक्की करते हुए जो भीड़ भाड़ भरी प्लेटफॉर्म थी वहां पर जा पहुंचे, ठीक है। अब प्लेटफॉर्म पर क्या होता है? Pranjal parents were waiting for them. Pranjal के जो माता पिता थे वो ऑलरेडी उनका इंतजार कर रहे थे। Soon they were driving towards Dhekiabari.
भाई प्रांजल के जो पेरेंट्स थे वो उन्हें लेने आए थे स्टेशन पर और फिर कार में बैठकर वो सब ढेकिया बरी की तरफ चल चुके हैं। अभी ढेकिया बरी क्या है? ढेकिया बरी वो टी गार्डन है जहां पर प्रांजल के जो फादर है वो मैनेजर हैं, ठीक है। तो याद रखना जो प्रांजल के फादर हैं वो कौन से टी गार्डन में मैनेजर हैं? ढेकिया बरी। नाम याद रहेगा ना, ढेकिया बरी ये टी गार्डन का नाम है जिसमें प्रांजल के पापा मैनेजर हैं। समझ में आया? An hour later the car veered sharply off the main road, और लगभग एक घंटा कार चलाने के बाद कार मुड़ जाती है। वियर्ड का मतलब टर्न हो जाती है, शार्पली मतलब यू टर्न ले लेती है, और हम लोग अब मेन रोड को छोड़ चुके थे, अब हम गांव वाले रास्ते पर आ गए थे। They cross the cattle bridge, हमने कैटल ब्रिज क्रॉस किया। कैटल ब्रिज किसे कहते हैं? गांव में कोई छोटा सा तालाब होता है या नहर होती है तो उसके ऊपर से एक ब्रिज बना दिया जाता है, कुछ ऐसा, इसको हम कैटल ब्रिज कहते हैं, ठीक है। And entered Dhekiabari tea estate, हम उस कैटल ब्रिज को क्रॉस करके जो ढेकियाबरी चाय का बगान था ना, वहां पर हम फाइनली पहुंच जाते हैं।
Hey dear learners, आप सभी ने कभी ना कभी लैपटॉप या फोन में गेम तो खेला ही होगा, लेकिन क्या आपने कभी कॉम्पिटिटिव गेम फील्ड बैटल देखा है? ये एक ऐसा बैटल फील्ड होता है जहां पर हजारों लर्नर्स आपके साथ कंपीट कर रहे होंगे एक करोड़ स्कॉलरशिप के लिए और मेरिट सर्टिफिकेट के लिए। भाई ये सब पॉसिबल है, ये सब पॉसिबल है अनअकैडमी के कॉम्बैट में। Unacademy Combat है क्या भाई? यहां पर ना Unacademy Combat में आपको इंडिया के टॉप एजुकेटर्स क्वेश्चन फ्रेम करके देते हैं, हिंदी इंग्लिश दोनों लैंग्वेजेस में। भाई आपका जो लाइव लीडर बोर्ड होता है वो जनरेट होता रहता है, हर क्वेश्चन के बाद आपका लीडर बोर्ड जनरेट होगा जिससे आपको पता चलेगा कि आप कौन से नंबर पर हो अभी। इसके अलावा पर्सनलाइज स्कोर रेटिंग से आप अपने परफॉर्मेंस को इंप्रूव कर सकते हो, इवैल्यूएट कर सकते हो। और सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट कि भाई आपके पास चांस है जो टॉप परफॉर्मर्स होंगे वो मेरिट सर्टिफिकेट जीत सकते हैं और एक करोड़ तक का स्कॉलरशिप जीत सकते हैं। बेसिकली Unacademy Combat है क्या? ये एक तरीके का फ्री लाइव टेस्ट है जहां पर क्लास सिक्स टू क्लास ट्वेल्थ के बच्चे पार्टिसिपेट कर सकते हैं। हर संडे अनअकैडमी के ऐप या वेबसाइट से आप इस टेस्ट को दे सकते हो। वैसे इस टेस्ट में थर्टी क्वेश्चंस होंगे, पैंतालीस से साठ मिनट का आपका टाइम होगा। हर संडे क्लास सिक्स टू एट वालों के बच्चों के लिए बारह बजे, हर संडे बारह बजे दोपहर को, क्लास नाइन्थ एंड टेंथ वालों के लिए ग्यारह बजे एंड इलेवेंथ एंड ट्वेल्थ वालों के लिए एक बजे ये लाइव टेस्ट कंडक्ट होगा। सो, किस चीज का वेट कर रहे हो यार? डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको लिंक मिल जाएगी अपने अपने क्लास की। मेरे कोड को यूज करो, पी आर ई एम, ये मेरा कोड है, आप इस कोड को यूज करके फ्री में इस टेस्ट को दे सकते हो। इवन अनअकैडमी से किसी भी तरीके की परचेसिंग करनी हो टेन परसेंट डिस्काउंट में, तो आप हमारे इस कोड को यूज कर सकते हो। Go for it.
Apart from that आपके अपकमिंग एग्जाम के लिए अनअकैडमी आपके लिए लेकर आया है क्रिसमस ऑफर, जिसमें आप अगर अनअकैडमी के प्लस या आइकॉनिक सब्सक्रिप्शन को लेते हो
बारह महीने के लिए, तो आपको अगले चार महीने का subscription बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट दे दिया जाता है। ये पर्टिकुलर ऑफर क्लास सिक्स टू ट्वेल्थ वालों के लिए है, तो फटाफट नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाओ, लिमिटेड टाइम ऑफर है, लिंक पर क्लिक करो और मेरे कोड पी आर ई एम का यूज करके इस परचेसिंग को कंप्लीट करो। ये आपको ऑफर ऑटोमेटिकली मेरे कोड को यूज करते ही मिल जाएगा। इसके अलावा आप अगर अनअकैडमी से किसी भी तरीके की परचेसिंग करते हो तो आपको पी आर ई एम कोड का यूज करना है, टेन परसेंट डिस्काउंट मिल जाएगा। So go for it. On both sides of the gravel road were acre upon acre of tea bushes. On both sides of the gravel road मतलब जो गांव की कच्चा रास्ता था उसके दोनों साइड ना कई एकड़ में चाय के बगान लगाए गए थे, चाय के पेड़ लगाए गए थे। All neatly pruned to the same height, और जो चाय के पेड़ थे ना वो बहुत ही नीटली प्रून्ड थे, मतलब बहुत ही साफ से काटे गए थे एक ही हाइट पर। ठीक है, आपने देखा होगा आपका जो गार्डन होता है आपके घरों में, तो वहां पर गार्डन के जो पेड़ होते हैं ना वो एक साइज के ही काटे जाते हैं ताकि वो देखने में अच्छा लगे। ठीक है, तो बिल्कुल ऐसे ही जो चाय के पेड़ थे वो भी एक हाइट, सेम हाइट के काटे गए थे, प्रून किए गए थे। प्रून का मतलब होता है कट डाउन करना, ठीक है, कट डाउन करना, समझ में आया। Groups of tea pluckers with bamboo baskets on their backs wearing plastic aprons were plucking the newly sprouted leaves. अब वहां पर कुछ चाय की पत्तियों को तोड़ने वाले लोग थे, उनके पीठ पर, बैक्स पर क्या था, बांस से बना बास्केट था। उन्होंने एप्रॉन्स भी पहने हुए थे, जैसे कपड़ा जो होता है उनका, कपड़ों में चाय की पत्तियों का दाग ना लग जाए इसलिए ऊपर से एक प्लास्टिक का कपड़ा पहनते थे जिसको हम एप्रॉन कहते हैं। ठीक है, तो यहाँ के जो चाय पत्तियों को तोड़ने वाले लोग थे उन्होंने अपने पीठ पर बड़ा सा बांस का बास्केट रखा हुआ था, टोकरी रखा हुआ था, और उन्होंने एप्रॉन्स पहने हुए थे ताकि चाय की पत्तियों के दाग उनके कपड़ों में ना लग जाए। Were plucking the newly sprouted leaves, और वो लोग क्या कर रहे थे, जो नई नई चाय की पत्तियां उगी थी उसको तोड़ रहे थे, उसको प्लक कर रहे थे। ठीक है, आगे पढ़ते हैं कि Pranjal father slow down to allow a tractor pulling a trailer load of tea leaves to pass. अब भाई प्रांजल के पापा गाड़ी चला रहे होते हैं तो उन्हें सामने से एक ट्रैक्टर आता हुआ दिखाई देता है जिसके पीछे ट्रॉली भी लगी थी और उस ट्रॉली में चाय की पत्तियां लदी हुई थी। तो प्रांजल के पापा अपना कार रोक लेते हैं, अपना गाड़ी रोक लेते हैं ताकि ये ट्रैक्टर आराम से, भाई रास्ता गांव का होता है तो पतला होता है, आपने देखा होगा आपके गांव में भी जब दो गाड़ियां एक साथ आती है ना तो क्या करते हैं, हम रुक जाते हैं ना ताकि जो दूसरी वाली गाड़ी है वो पास आउट हो जाए। तो प्रांजल के पापा भी बिल्कुल ऐसा ही करते हैं, वो ट्रैक्टर को पास दे देते हैं। This is the second flush और sprouting period, isn't it mister Barua. अब राजवीर अपना ज्ञान दिखाता है क्योंकि ये बहुत बड़ा ज्ञानी है, ठीक है, कुल पढ़ के आया हुआ है ये। तब भाई अब ये प्रांजल के पापा जिनका नाम मिस्टर बरुआ है उनसे कहता है कि this is the second flush
और sprouting period, isn't it mister Barua? अब राजवीर कहता है कि मिस्टर बरुआ, ये जो पत्तियां, चाय की पत्तियां तोड़ी जा रही हैं, ये सेकंड फ्लश है ना। सेकंड फ्लश का मतलब एक बार पत्तियों को तोड़ा जा चुका है, फिर दोबारा वो पत्तियां उसी पेड़ में उग गई हैं, उसको हम सेकंड फ्लश कहते हैं, ठीक है। तो राजवीर कहता है कि मिस्टर बरुआ ये सेकंड फ्लश है ना, मतलब आप लोग ये पेड़ में से दूसरी बार चाय की पत्तियों को तोड़ रहे हो ना, राजवीर ने पूछा। और राजवीर ने यह भी बताया कि ये जो सीजन होता है सेकंड फ्लश वाला, ये मई से लेकर जुलाई दो तीन महीने चलता है और इस मौसम में जो चाय की पत्तियां मिलती है वो बहुत धमाकेदार बेस्ट टी होती हैं, ठीक है। अब आगे देखो, you seem to have done your homework before coming. अब प्रांजल के पापा बहुत ही सरप्राइज होकर, बहुत ही चौंक जाते हैं कि इसे कैसे पता। वो सरप्राइज होकर कहते हैं लगता है तुम अपना होमवर्क करके आए हो, पढ़ पढ़ लिख के आए हो यहाँ के बारे में कि चाय की खेती कैसे होती है। राजवीर कहता है हाँ हाँ मिस्टर बरुआ बिल्कुल, मैं पढ़ लिख कर आया हूँ और मैं ये आशा करता हूँ कि मैं और भी यहाँ पर रहकर और भी बहुत सारी चीजों को सीख सकूं। So this is all about this chapter tea from Assam, यहीं पर खत्म हो जाता है। इस चैप्टर के क्वेश्चन आंसर के साथ हम जल्द मिलेंगे आपके इसी चैनल educational hix पर। तब तक वीडियो को शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, अच्छी लगी हो वीडियो को लाइक जरूर करें। मिलते हैं एक और धमाकेदार वीडियो में, तब तक के लिए सत श्री अकाल और जय हिंद।